अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो चले बच्चों, अब हम उर्दू पढ़ने वाले हैं और उर्दू में हमने एक नया सबक उठाया है जिसका नाम है डब्बो। ठीक है, डब्बो हमारा अब नया सबक है जो हम पढ़ने वाले हैं। अब आपको अच्छे से पता होगा कि सबक शुरू करने से पहले हम कुछ हुरूफ़ों को जोड़कर लिखते हैं, तो आज भी हम वैसे ही करने वाले हैं। यहाँ पे हुरूफ़ दिए गए हैं, हमें उनको जोड़कर लिखना है। ठीक है, यहाँ पे है, मैंने यहाँ पे लिख के रखे हैं, हुरूफ़ को जोड़कर लिखिए। मैं आपको पहले ये पढ़ के सुनाऊंगी, फिर हम सीखेंगे कि इनको हम जोड़कर कैसे लिखेंगे। दा ज़बर दुचश्मी बे, बे पेश वाव नून गुना दब्बू, दब्बू। ठीक है, और दब्बू को हम कैसे जोड़कर लिखेंगे? बिल्कुल ऐसे, आपको भी प्रैक्टिस करनी है। फिर दाल दुचश्मी बे वाव नून गुना दब्बू। ठीक है, तो हो गया दब्बू। फिर है अलिफ पेश चीम दुचश्मी लाम ज़बर बड़िए उछले। क्या? उछले। और उछले को हम जोड़कर ऐसे लिखेंगे, अलिफ पेश चीम दुचश्मी लाम बड़िए उछले। ठीक है, फिर है चीम वाव कीब ज़बर सीन चौकस। चौकस को हम बिल्कुल ऐसे लिखेंगे, चीम वाव कीफ ज़बर सीन चौकस। आया समझ? फिर है गाफ गा बड़िए ये नून दाल गेंद, गेंद। और गेंद को हम जोड़कर ऐसे लिखेंगे, गेंद। फिर है बे दुचश्म पेश वाव नून कीब ज़बर बढ़िए भोंके, भोंके। और भोंके को हम बिल्कुल ऐसे लिखेंगे, बे दुचश्मी वाव नून कीफ बढ़िए भोंके। आया समझ? फिर है रे ज़बर कीब दुचश्मी वाव ज़बर अलिफ लाम ज़बर अलिफ रखवाला। और रखवाला हम जोड़कर ऐसे लिखते हैं, रखवाला।
आया समझ? तो ये हमने हुरूफ़ों को जोड़कर लिखा, जैसे दब्बू तो दब्बू को हमने जोड़कर ऐसे लिखा। फिर है उछले तो जोड़कर हमने ऐसे लिखा उछले। फिर है चौकस चौकस को हमने ऐसे जोड़कर लिखा। फिर है गेंद गेंद आप देख सकते हो कैसे हमने जोड़कर लिखा। भोंके भोंके भी हमने जोड़कर ऐसे लिखा। फिर है रखवाला रखवाला आप देख सकते हो हमने कैसे जोड़कर लिखा। तो ये कुछ अल्फाज है जो हमें सबक में पढ़ने वाले हैं। आगे हम इनका हम इनकी जो मायने है वो भी पता करने वाले हैं। तो ये सबक में हमें पढ़ने भी है, ठीक है। तो आप इनकी प्रैक्टिस करिएगा अच्छे से घर में जो ये लफ्ज़ हमने आज पढ़े हैं, ठीक है। तो कल हम सबक को शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।